Hello students, welcome to maths calculator. Start करते हैं question number three from exercise one point four. Fill in the blanks. अब यहाँ डिवीजन के कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, उनमें हमें फिल इन the blanks करना है। यहाँ three sixty nine divided by dash three sixty nine. Three sixty nine को किससे डिवाइड करें कि थ्री सिक्सटी नाइन आए। यहाँ पे भी अभी हम साइंस को भूल के फिर करेंगे, बाद में साइन को देखेंगे। तो थ्री सिक्सटी नाइन को अगर हम वन से डिवाइड करते हैं तो क्या होगा, वैल्यू चेंज नहीं होगी, क्योंकि किसी भी नंबर को अगर हम वन से डिवाइड करेंगे तो नंबर सेम रहेगा। अब यहाँ साइन प्लस है, यहाँ भी प्लस है, तो प्लस को प्लस बनाने के लिए क्या करना होगा, एक और प्लस से डिवाइड करना होगा, तो ये आंसर रहेगा वन। नेक्स्ट, माइनस का seventy five divided by dash equal to minus का वन, मतलब सेवेंटी फाइव को किससे डिवाइड करें कि वन आ जाए। सेवेंटी फाइव को अगर हम सेवेंटी फाइव से ही डिवाइड करेंगे तो आंसर वन आएगा। अब साइन को देखते हैं, यहाँ माइनस का साइन है, यहाँ भी माइनस का साइन है, तो माइनस को किससे डिवाइड करें कि माइनस आए। तो अगर यहाँ पे एक और माइनस होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बट हमें क्या चाहिए, माइनस चाहिए, तो हम यहाँ करेंगे प्लस से, तो प्लस माइनस मिलके क्या बनेंगे, माइनस। तो यहाँ पे क्या होगा, सेवेंटी फाइव, तो minus seventy five divided by seventy five equal to minus one. Next, minus का two hundred six divided by dash equal to one. अभी साइन को छोड़ते हैं, टू हंड्रेड सिक्स को किससे डिवाइड करें कि वन आए, तो टू हंड्रेड सिक्स से। सेम नंबर को सेम से डिवाइड करेंगे तो आंसर में क्या आएगा, वन। अब यहाँ साइन है माइनस का और यहाँ है प्लस का। अब माइनस से प्लस बनाने के लिए क्या करना है, एक और माइनस से हमें इसे डिवाइड करना है, तो ये हो जाएगा माइनस का टू हंड्रेड सिक्स। अब नेक्स्ट है सेम एट्टी सेवन को किससे डिवाइड करें कि एट्टी सेवन ही रहे, तो वन से डिवाइड करेंगे। किसी भी नंबर को वन से डिवाइड करने पे उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है, बट साइन को देखें, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, माइनस को प्लस बनाने के लिए क्या करना होगा, एक और माइनस की जरूरत है यहाँ पे, तभी तो प्लस बनेगा। तो ये आंसर हो गया माइनस वन, मतलब माइनस एट्टी सेवन को माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा एट्टी सेवन। नेक्स्ट पार्ट करते हैं क्वेश्चन का, dash divided by one equal to minus eighty seven. अब वन को किससे डिवाइड करें कि एट्टी सेवन आए, तो हमें पता है अगर किसी भी नंबर को वन से डिवाइड करते हैं तो उसमें कोई चेंज नहीं आता उसकी वैल्यू में, तो that means यहाँ पे भी क्या होगा, एट्टी सेवन होगा। अब साइन की बात करें, यहाँ माइनस का आ रहा है, ये वन प्लस में है, तो यहाँ पे कौन सा साइन होगा, माइनस बनाने के लिए प्लस के साथ एक माइनस होगा, तो ये आंसर हो गया माइनस का एट्टी सेवन।
Next, dash divided by forty eight equal to minus one. अब माइनस वन माइनस भूल जाते हैं, वन आंसर कब आता है? जब सेम नंबर से ही सेम उसी नंबर से उसी नंबर को डिवाइड करें, मतलब टू को टू से डिवाइड करें। तो ऐसे ही फोर्टी एट को फोर्टी एट से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा। अब हम साइन देखें, यहाँ माइनस का है, ये प्लस का है, तो माइनस बनाने के लिए प्लस के साथ क्या होगा? एक माइनस का साइन, तभी तो प्लस माइनस मिलके माइनस बनेंगे। अगर ये प्लस हो जाएगा तो वहां पर भी प्लस हो जाएगा। Next, twenty divided by dash equal to minus two. अभी माइनस भूल जाए तो ट्वेंटी को किससे डिवाइड करेंगे टू आएगा, तो टेन से, टेन टू जा ट्वेंटी। अब साइन यहाँ माइनस का है और ये ट्वेंटी प्लस का है, तो क्या होगा? प्लस से माइनस बनाना है तो क्या चाहिए? एक माइनस चाहिए, तो आंसर हो जाएगा माइनस टेन। अब लास्ट पार्ट करते हैं क्वेश्चन का। Dash divided by four equal to minus three. Four को फोर किससे डिवाइड होगा? जिससे आंसर थ्री आए, मतलब किस नंबर को हम फोर से डिवाइड करें कि आंसर थ्री आए। तो क्या करेंगे, इनको मल्टीप्लाई करके देख लेंगे। फोर थ्री जा ट्वेल्व, मतलब ट्वेल्व डिवाइडेड बाय फोर क्या होता है? थ्री। अब साइन देखें, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो प्लस से माइनस बनाने के लिए क्या चाहिए? एक माइनस चाहिए, तो ये minus twelve divided by four equal to minus three. कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर क्लियर करिए। अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा।